नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand सरकार शिविर लगाकर राज्य के निजी कंपनी में देगी नौकरी। Jharkhand के अंदर जितनी भी कंपनियां हैं उनमें पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को नौकरी देने की तैयारी की जा रही है। कंपनियों में ही शिविर लगाकर स्थानीय लोगों को नौकरी दिलाई जाएगी। वनोत्पादन के लिए बाजार भी तैयार किया जा रहा है, एमएसपी भी तैयार किया जा रहा है। ये बातें cm Hemant सोरेन ने गोइलकेरा में कही। यहाँ मंत्री जोबा मांझी के दिवंगत पति देवेंद्र मांझी की श्रद्धांजलि सभा और आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शामिल होने पहुंचे थे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि Jharkhand देश के सबसे पिछड़े राज्यों में शामिल है। यह इस राज्य का दुर्भाग्य है। राज्य के लोगों को अपने पैरों पर खड़ा होना होगा। लोगों को पलायन करने की जरूरत नहीं है। दूसरे राज्य में जाकर बर्तन मांजने से बचने के लिए हम प्रदेश में ही काम दे रहे हैं। प्रदेश के लोग अपने मुताबिक रोजगार तय करें, सरकार वैसा ही काम देगी। गांव के लोगों से अपील करता हूं कि वह अपना मूल काम नहीं छोड़े। उन्होंने कहा है कि हर प्रखंड में एक डिग्री कॉलेज खोला जाएगा। सरकार की ओर से संचालित सभी छात्रावासों में रसोईया, चौकीदार और भोजन की भी व्यवस्था राज्य सरकार कराने जा रही है। मैट्रिक और इंटर की एक टर्म में परीक्षा होने से विद्यार्थी खुश। Jharkhand में अब मैट्रिक और इंटरमीडिएट के साथ आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की एक टर्म में परीक्षा होगी। यह निर्णय शुक्रवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की अध्यक्षता में आयोजित जैक अधिकारियों की बैठक में लिया गया। इस निर्णय के आलोक में शिक्षा विभाग तैयारी में जुट गई है। इसके साथ ही विद्यार्थियों में खुशी की लहर है। बता दें, इस फैसले के बाद अब 15 नवंबर से होने वाले पहले टर्म की परीक्षा नहीं होगी। Ranchi जिला स्कूल के प्राचार्य करम सिंह ने बताया है कि यह निर्णय छात्र और स्कूल हित में अच्छा है। उन्होंने कहा है कि इस निर्णय से शिक्षा का समय बचेगा, जिसका लाभ विद्यार्थियों को मिलेगा। उन्होंने यह भी कहा है कि जैक अलग से सिलेबस और गाइडलाइन भी जारी करेगा, जिसके बाद स्थिति स्पष्ट होगी। जमशेदपुर में एसटी विद्यार्थियों के लिए खुलेगा हॉस्टल। एसटी विद्यार्थियों के लिए जमशेदपुर शहर में 100 बेड के दो मल्टी स्टोरी मॉडल हॉस्टल बनेंगे। इसे लेकर जमशेदपुर कल्याण विभाग ने जमशेदपुर अंचल, मानगो अंचल, Jamshedpur cooperative college, Lal Bahadur memorial college, महिला विश्वविद्यालय को पत्र लिखकर जमीन चिन्हित कर उपलब्ध कराने के लिए पत्राचार किया। बता दें, इन पांच जगहों पर दो जगह पर जमीन उपलब्ध होंगे, वहां हॉस्टल का निर्माण होगा। इस मामले में जमशेदपुर कोऑपरेटिव कॉलेज में एनएसयूआई के पदाधिकारी और कार्यकर्ता प्रदर्शन करते हुए हॉस्टल निर्माण के लिए जमीन उपलब्ध कराने की मांग की है। पारा शिक्षकों के आंदोलन के प्रेशर से कुछ नहीं होता। अस्थायीकरण की मांग पर Jharkhand के पारा शिक्षकों ने एक बार फिर आंदोलन शुरू कर दी है। पारा शिक्षकों का आंदोलन सरकार पर दबाव बनाने के लिए है, लेकिन शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने साफ कर दिया है कि प्रेशर से कुछ नहीं होता, जो नियम है उसी के मुताबिक सब काम होगा।
सरकार ने पारा शिक्षकों के वेतन में एक मुश्त 40 से 50 प्रतिशत की वृद्धि कर दी है। पारा शिक्षकों के आंदोलन और Jharkhand की शिक्षा व्यवस्था पर भी जगरनाथ महतो ने कई बातें कही। उन्होंने कहा है कि हमने पारा शिक्षकों के हक में कई फैसले लिए, पचास हजार शिक्षकों की बहाली का भी रास्ता साफ कर दिया। उन्होंने कहा है कि जल्द ही सरकारी स्कूलों की व्यवस्था में आमूलचूल परिवर्तन देखने को मिलेगा। मैं आपको आश्वस्त करता हूं कि कुछ दिनों में यह स्थिति आएगी कि प्राइवेट स्कूल की तरह लोग सरकारी स्कूल में भी नामांकन के लिए पैरवी करेंगे। पलामू से मानसून की वापसी। Jharkhand में पलामू प्रमंडल से मानसून की वापसी हो गई है। अगले दो से तीन दिनों में राज्य से मानसून की विदाई हो जाएगी। पूरे मानसून के दौरान जून से लेकर सितंबर तक राज्य में 817 मिलीमीटर, सामान्य से 205 मिलीमीटर कम बारिश हुई है। यह पिछले पाँच साल में सबसे कम है। उक्त अवधि में राज्य में सामान्य रूप से 1022 मिलीमीटर बारिश होती है। हालांकि बीते दो माह में राज्य में सामान्य से अधिक बारिश हुई है। अगस्त में सामान्य से करीब तेरह फीसदी और सितंबर में तीन फीसदी अधिक बारिश रिकॉर्ड की गई है। दिसंबर से फरवरी तक कोहरा के कारण रेलवे सफर होगा मुश्किल। दिसंबर से फरवरी तक देश भर की कई रूटों पर चलने वाली ट्रेनों के पहिए थम जाएंगे। घने कोहरे के दौरान ट्रेनों को रद्द करने की भी तैयारी शुरू हो गई है। रेलवे बोर्ड ने सभी जोनल रेलवे को संरक्षा से जुड़ी तैयारियां पूरी करने के साथ रद्द होने वाली ट्रेनों का प्रस्ताव मांगा है। जोनल रेलवे से रेलवे बोर्ड के कोचिंग निदेशालय को भेजे गए प्रस्ताव के आधार पर ट्रेनों के रद्द होने से जुड़े आदेश भी जारी कर दिए जाएंगे। रद्द होने वाली ट्रेनों में दिल्ली समेत दूसरे कोहरा प्रभावित हिस्सों की ट्रेनें अधिकांश होगी। बोर्ड से जारी आदेश के बाद जोनल रेलवे ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। Jharkhand में फिर बढ़ने लगी कोरोना की संख्या। Jharkhand में अभी भी कोरोना के कुल पॉजिटिव एक्टिव केस की संख्या सौ के नीचे है, लेकिन चिंता की बात यह है कि दुर्गा पूजा के बाद से धीरे धीरे ही सही पर लगातार एक्टिव केस की संख्या बढ़ रही है। बता दें, पिछले 24 घंटे में राज्य में कोरोना के 14 नए केस मिले हैं, वहीं 8 संक्रमित मरीज ठीक भी हुए हैं। राज्य में 4 अक्टूबर को जहां सिर्फ छप्पन कोरोना के एक्टिव केस बचे थे, अब उनकी संख्या बढ़कर इकहत्तर हो गई है। स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के अनुसार राज्य में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 14 नए केस में अकेले ही छह नए संक्रमित जमशेदपुर से मिले हैं। इसी तरह बोकारो में दो, गुमला में तीन, हजारीबाग में एक, लोहरदगा में दो नए केस मिले हैं। हर रात स्कॉर्पियो से बंगाल भेजी जाती है बारह करोड़ की गायें। यूपी और बिहार से धनबाद होकर प्रतिदिन करीब बारह करोड़ की कीमत की गाय, बैल, बछड़े तस्करी कर बंगाल भेजे जा रहे हैं। वहां से इलम बाजार के रास्ते इन्हें बांग्लादेश भी भेजा जाता है। तस्करी की इस नेटवर्क में धनबाद के गैंग्स ऑफ वासेपुर के अपराधी भी जुड़े हैं। धनबाद से होकर गुजर रहे राष्ट्रीय राजमार्ग दो के किनारे पड़ने वाले करीब सभी थानों व ओपी हर माह बंधी बंधाई रकम पहुंचा दी जाती है। नतीजा निरीह गायों को कसाई खानों तक पहुंचाने का रास्ता साफ मिलता है। बता दें, बेरोक टोक गाड़ियां सर पर दौड़ती है। अक्सर ग्रामीण गाड़ियां पकड़ते हैं तो इस धंधे की तस्वीर साफ हो जाती है। सिर्फ ट्रक ही नहीं बल्कि कंटेनर, मिनी ट्रक, डाक पार्सल वाहन, पिकअप वैन, स्कॉर्पियो तक में गायों को बेरहमी से बांध ले जाया जाता है।
वकील राजीव कुमार मामले में चौंकाने वाले खुलासे। कोलकाता पुलिस पर अधिवक्ता राजीव कुमार की गिरफ्तारी पेपर पर उनके बेटे अभेद कुमार का फर्जी हस्ताक्षर करने का आरोप लगा है। यह आरोप खुद अभेद ने लगाया है और उसने ईडी के सामने यह बयान भी दिया है। बताया है कि उसने अपने पिता की गिरफ्तारी से संबंधित किसी भी कागजात पर अपना हस्ताक्षर नहीं किया है। कोलकाता पुलिस ने अपने मन से पूरी साजिश के तहत उसके पिता को फंसाया और खुद ही सभी कागजात तैयार किया। अधिवक्ता की गिरफ्तारी से लेकर उनके स्मार्टफोन की जब्ती तक में कोलकाता पुलिस ने कानून का पालन नहीं किया। अधिवक्ता राजीव कुमार को 31 जुलाई की रात करीब 9 बजे कोलकाता पुलिस ने 50 लाख रुपए के साथ गिरफ्तार करने का दावा किया था। नेतरहाट स्कूल में सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी। नेतरहाट आवासीय विद्यालय नेतरहाट में नामांकन के लिए चयनित 100 में से 34 बच्चे ने नामांकन नहीं लिया है, केवल छियासठ बच्चों का ही नामांकन हुआ। विद्यालय प्रबंधन द्वारा नामांकन के लिए दूसरा लिस्ट भी जारी की गई। जिन बच्चों का नामांकन नहीं हुआ उनमें से 12 बच्चे चयन के बाद मेडिकल जांच में शामिल नहीं हुए, जबकि 18 बच्चे ओवर एज पाए गए। वहीं चार बच्चों का प्रमाण पत्र भी फर्जी पाया गया। बता दें, विद्यालय प्रबंधन ने रिक्त रह गई सीटों पर नामांकन के लिए फिर से मेरिट लिस्ट जारी किया। इक्कीस अक्टूबर को चौंतीस विद्यार्थियों को स्वास्थ्य जांच के लिए बुलाया गया। स्वास्थ्य जांच सदर अस्पताल Ranchi में की जाएगी। चयनित विद्यार्थियों को स्वास्थ्य जांच के लिए अपना प्रवेश पत्र साथ लाने को कहा गया है। प्रवेश पत्र नहीं लाने पर विद्यार्थी स्वास्थ्य जांच में शामिल नहीं हो पाएंगे। सरकारी स्कूलों में रविवार को भी चलेगी कक्षाएं। जिले के सरकारी स्कूलों में अब प्रत्येक रविवार को बोर्ड परीक्षा में शामिल होने वाले सभी विद्यार्थियों के लिए विशेष कक्षा का आयोजन शुरू किया जाएगा। दीपावली और छठ पूजा के बाद जिले के सभी हाई स्कूल और प्लस टू स्कूलों में कक्षाएं शुरू होगी। बता दें, इस विशेष कक्षा में नौवीं, दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा के विद्यार्थी शामिल होंगे। वहीं स्कूल में प्रत्येक दिन तीन से चार बजे तक सभी विद्यार्थियों के लिए अतिरिक्त क्लास की व्यवस्था भी कराई जाएगी। जिले में नौवीं, दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों का सौ प्रतिशत रिजल्ट के लिए योजना तैयार की जाएगी। जिला शिक्षा पदाधिकारी ने सभी स्कूलों को इसके लिए निर्देश जारी किया है। जमशेदपुर स्कूल मामले में ग्रामीणों ने किया प्रदर्शन। भुइयाडीह स्थित छाया नगर में शुक्रवार को दिल दहला देने वाली एक घटना सामने आई है। शाम करीब साढ़े पाँच बजे एक किशोरी ने घर में ही खुद को आग लगा ली। इसके बाद जब चिल्लाने की आवाज़ आई तो आसपास के लोग जुटे। इस दौरान देखा कि किशोरी के शरीर में आग लगी है, जिसके बाद लोगों ने आग को किसी तरह से बुझाया और किशोरी को Mahatma Gandhi memorial medical college अस्पताल लेकर पहुंचे। इस दौरान किशोरी की स्थिति अत्यंत गंभीर होने के कारण चिकित्सकों ने उसे हायर सेंटर रेफर कर दिया। बता दें, छात्रा ने कहा कि शिक्षिका ने उसे एक रूम में ले जाकर उसकी पिटाई की, इसके साथ ही ड्रेस उतरवा दी, जिससे आहत होकर छात्रा ने खुद को आग लगा ली है। धन्यवाद।